बामड़, बामड़ आए हुए हैं, चलें इनसे डिबेट करते हैं बामड़ से। हाँ जी बामड़, बताएं क्या कहना चाहते हैं।
हेलो जय भीम सर।
हाँ जी जय भीम।
सर मेरे एक आपसे क्वेश्चन है।
हाँ बोलें।
सर आप जो मतलब ये स्ट्रीम वगैरह करते हैं सर, उसके मतलब ये किसी पीडीएफ मतलब पीडीएफ के थ्रू तो आपने ये दिखाए हमें, तो सर जो आप पीडीएफ के थ्रू दिखाते हो पीडीएफ एक बार दे दिया दे दिया करे तो हम भी क्या है डाउनलोड कर सकेंगे।
हाँ जी। तो वो तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं ना।
हाँ सर, बट वो इतना सारा स्क्रीनशॉट पीडीएफ में।
आप जो है आपको जो इम्पोर्टेंट है वो स्क्रीनशॉट ले लीजिए ना। इसको आपको पता है वीडियो बनाने में कितना समय लगता है।
हाँ यस सर। सर और अ, मतलब अ, एक और क्वेश्चन है मेरा।
तो वो आपको ये किताबों के फॉर्म में मिल जाएगी। किताब जो है ना, किताबों में अगर आप चाहते हो तो एक वैदिक युग का घालमेल है, उसमें आपको कुछ डिटेल्स मिल जाएगी। आप अर्ली इंडिया का मैंने रेफरेंस दिखाया, वहां से मिल जाएगी। मेरी जब किताबें आएंगी तो उसमें ये सारे कंटेंट ए टू जेड मिल जाएंगे। पीडीएफ इसलिए मैं नहीं देता हूं ना, जो मैं खुद बनाता हूं पीडीएफ वो इसलिए नहीं देता हूं क्योंकि उसमें बहुत सारे उसकी व्याख्या लिखनी बाकी होती है जो यहाँ पीडीएफ में नहीं लिखी होती है।
हाँ।
और अगर मैं, अ, व्याख्या जब लिख दूंगा ना तभी किसी को शेयर कर पाऊंगा ना, दूंगा, फिर वो बुक का फॉर्म हो जाएगी। बिना व्याख्या के आप लोगे तो खुद कंफ्यूज हो जाओगे, केवल चित्र आपको देखने को मिलेगा, आप नहीं समझ पाओगे मैं उस पर कहना क्या चाह रहा था, ठीक है ना, तो वो कंफ्यूज हो सकते हो।
यस सर।
ठीक है, ओके बामड़ जी।
सर एक और क्वेश्चन है। सर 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 एक एक क्वेश्चन है सर।
हाँ बोले बोले।
आपने मतलब एक अ, वैदिक पे एक डिबेट करे थे सर, तो वो तो मतलब वैदिक युग तो कभी था ही नहीं सर, तो हम क्या ये हिस्ट्री चेंज नहीं कर सकते?
हाँ बोलिए। हम्म हम्म। नहीं था, कभी नहीं था।
अभी जो मतलब बीए वगैरह की पढ़ाई पे पढ़ाया जाता है।
बिल्कुल कर सकते हैं, बिल्कुल आप कर सकते हैं। जब तक आप पढ़ेंगे नहीं, जब आप इतिहास पढ़ेंगे, जब आप स्कॉलर बनेंगे, जब आप रिसर्च पेपर छापना शुरू करेंगे, तभी तो बदल पाएंगे ना। जब आप इस पर काम करेंगे, जैसे आप देखें बहुत सारे बहुजन इतिहासकार अब आ रहे हैं, आप भी जब पढ़े लिखेंगे, जब लोग पढ़ेंगे और इस चीज दावे को मजबूत करेंगे, तो तभी हम उस पर आगे काम कर पाएंगे। हमेशा याद रखिएगा, साइंस जो है ना, उसमें माइंड प्रोग्रेसिव रखना पड़ता है। अगर आप किसी को आइडियल मान के या किसी इतिहास की पहले की घटना को आइडियल मान के और उससे आगे बढ़ेंगे तो इतिहास कभी नहीं बदल पाएंगे, याद रखिएगा। जीरो पॉइंट पर जाकर उसका भी फिर से निरीक्षण करना, पुनर्निरीक्षण करना। जैसे विदेशी जितने भी इतिहासकार हैं या रिसर्च स्कॉलर्स हैं, उनका सबका मैंने पढ़ना शुरू किया। मैंने एक, एक चीज पाया कि विदेशी इतिहासकार या जितने रिसर्च पेपर लिखे उन्होंने भी एक गड़बड़ी की है कि जो एक मानक सेट कर दिया गया है कि ये चीज सही है, वो उसको क्रॉस नहीं करते हैं, वो भी उसको एज इट इज मान लेते हैं, उसके आगे किसी पॉइंट पर अपनी बात रखते हैं।
उन्होंने ये चीज़ मान ली कि हाँ संस्कृत पुरानी है, उन्होंने आर्यन माइग्रेशन थियरी को सही मान ली, उन्होंने ऋग्वेद को पुराना मान लिया, तो अब उसको वो क्रॉस नहीं कर रहे हैं, उसको बाय डिफॉल्ट मान के अब उसके आगे लिख रहे हैं। तो उनकी जब आप व्याख्या पढ़ेंगे तो आप गड़बड़ होंगे। यहाँ पे बात है कि आप उसी को चैलेंज कर रहे हैं ना। एक चीज याद रखें हमेशा, अगर आर्यन माइग्रेशन को जो सही मान रहा है वही ऋग्वेद को पुराना मानता है, ये भी याद रखिएगा। जो आर्यन माइग्रेशन को सही मानता है वही ऋग्वेद को पुराना मानता है, वही संस्कृत को पुराना मानता है। अगर आप ये मानते हैं कि आर्यन माइग्रेशन गलत है, आप ये मानते हैं कि हाँ आए होंगे, माइग्रेशन कहने का मतलब ये नहीं है कि कोई विदेश से उस समय आया ही नहीं, विदेश से आया होगा, लेकिन आते ही उसकी भाषा संस्कृत नहीं हो सकती है, उसकी भाषा वैदिक संस्कृत नहीं हो सकती है, उस समय वो वेद वेद नहीं रच सकता है। आया होगा, बसा होगा, बहुत सारे लोग आए हैं, समय समय पर आए होंगे, बसे होंगे, वो एक दूसरी थियरी हो जाती है। लेकिन यहाँ पे गड़बड़ी क्या किए हैं ज्यादातर लोग कि वो मान लिए हैं कि माइग्रेशन हुआ, कोई आया और आते ही उसकी भाषा थी, भाषा विज्ञान, पता नहीं कौन सा भाषा विज्ञान ले आए, पाली प्राकृत के सबूत मिल रहे हैं, भाषा विज्ञान संस्कृत, अब वैदिक संस्कृत, अब वैदिक वो दिखा रहे हैं, ऋग्वेद कौन कौन से वेद दिखा रहे हैं। तो ये एक बहुत बड़ा घालमेल है, भयंकर बड़ा घाल घालमेल है। तो उस पे काम तभी हो पाएगा ना जब आप पढ़ेंगे, बहुत सारे लोग पढ़ेंगे, रिसर्च पर आएंगे, पेपर पब्लिश करेंगे, इसको डिबंक करेंगे, तब तब जाके होगा। ठीक है बामण जी, चले, ओके।
सर एक क्वेश्चन है।
हम्म, अच्छा बचा है अभी कुछ?
सर बुद्धिस्ट लोग सर, यस सर।
हाँ बोले बोले, लास्ट क्वेश्चन है, बोल लीजिए।
सर बुद्धिस्ट लोग सर इनको तो पता है कि ये हमारे मंदिर वगैरह है, हमारे विहार है, सर इन लोग क्यों प्रोटेस्ट नहीं करते सर? जबकि तो इन लोग मतलब अ, इंडिया पे भी काफी सारे हैं, बहुत लोग, मतलब हमारी ज्यादा पॉपुलेशन है S C S T OBC की, तभी सर इन लोग प्रोटेस्ट क्यों नहीं करते? मतलब हमारे विहार वगैरह वापस करो सर, आप तो प्रूफ भी देते हो, हम वो प्रूफ भी दिखा के बता सकते हैं।
देखें एक चीज आप समझें, हर बंदा जो है पड़ोसी के घर में ही भगत सिंह चाहता है। जब तक ये प्रवृत्ति निकलेगी नहीं ना, जब तक ये प्रवृत्ति नहीं निकलेगी कि बाबा साहब जो हैं पड़ोसी के घर ही पैदा हों, ठीक है ना, क्रांतिकारी जो है पड़ोसी के घर में ही पैदा हो, वहां पे जाके धरना देने वाला पड़ोसी ही हो, जब तक ये प्रवृत्ति लोगों के अंदर से नहीं निकलेगी तब तक आप कहाँ से प्रोटेस्ट कर पाओगे। जिस दिन ये भावना आपके अंदर विकसित हो जाएगी कि अब हमें ही करना है, अब पांच दस और को तैयार करना है, उसको भी ले जाके करना है ये काम, तब जाके ये प्रवृत्ति विकसित होगी। अभी तो लोगों को, अभी तो लोग सोए हुए हैं ना, अभी तो कई लोग सोए हुए हैं। अभी तो कई लोगों से बात कीजिएगा तो कहेंगे अरे हिस्ट्री क्या है, अभी तो शिक्षा पे थोड़ा बात कर लीजिए, थोड़ा नौकरी पे बात, सबके अभी चीज बदले हुए हैं। लेकिन पैरेलल में हर चीज तो करना है ना, पैरेलल में हमें शिक्षा भी चाहिए, रोजगार भी चाहिए, पैरेलल में हमें जो अन्याय हो रहा है उससे भी लड़ना है, पैरेलल में इतिहास पर भी काम करना है।
अलग-अलग आप सोचे कि एक ही काम कर लें, बाकी सब छोड़ दें, नहीं हो पाएगा ना, सबको करना है। इतिहास तो स- ज़रूरी है ही। तो जो जिस फील्ड में लगा हुआ है उन सबका सामंजस्य होके आ सबको पब्लिक सपोर्ट तो सबसे ज्यादा चाहिए ना, पब्लिक सपोर्ट सबसे ज्यादा चाहिए। जब अभी पब्लिक भी तो नहीं जानती है ना सच्चाई क्या है, जब जानेगी तभी तो खड़ा होगी ना। बामण जी आप एक बात समझिए, आप जान गए, आप जाके पता लगाइए ना भारत में कितने बहुजन लोग इस सच्चाई को जान गए हैं। जब वो जानेंगे, जब उनका मन तैयार हो जाएगा, पब्लिक तैयार हो जाएगी कि हाँ ये चीज़ यार गलत है, क्वेश्चनिंग करेंगे, स्कॉलर बनेंगे, इतिहासकार बनेंगे, वो प्रश्न उठाएंगे, चीज चीज आराम से स्लाइटली चेंज हो जाएगी धीरे से। तो यही चीज है। ठीक है बामण जी, चले।
सर आप बार बार बोलते हो कि सर हिस्ट्री पढ़िए, सर रियल हिस्ट्री तो सर कहीं मिलती ही नहीं है। हम गूगल पे सर्च करें सर, एनसीईआरटी पढ़े सर, उसमें तो मतलब पूरा इन लोग ब्राह्मण लोगों का ही लिखा हुआ है कि ये, ये हिंदू राजा था वगैरह वगैरह। हिंदू कोई मतलब अ, मतलब सबसे पुराना रिलीजन भी हिंदू ही बताते हैं इंडिया का सर, गूगल वगैरह पे भी सर्च करो सर, हम रियल हिस्ट्री कहाँ से जानेंगे तो?
हाँ, चलिए देखिए, मैंने आपसे कहा था लास्ट क्वेश्चन, लेकिन आप लगातार पूछ रहे हैं, लेकिन आपने अच्छा सवाल पूछा है, ठीक है ना, इसका मैं जवाब दे देता हूँ। देखिए मैं कह रहा हूँ पढ़ें, तो अब मैं कहाँ से पढ़ा रहा हूँ, मैं आपको कहाँ से मटेरियल दे रहा हूँ, जिस चीज़ का मैं रेफरेंस दे रहा हूँ वहां से आपको खोजना पड़ेगा ना। आप जब कोई पेपर डालते हो, कोई पेपर पब्लिश करते हो या कुछ करते हो, तो आपको रेफरेंस की जरूरत होती है। इस चीज की नहीं जरूरत होती है कि गूगल क्या कह रहा है वो, या उन्होंने अपनी फेक वेबसाइट बना के फर्जी फर्जी बातें लिख दी है, इसका नहीं मतलब होता है वहां पे। वहां पे साफ साफ ये चीज होती है कि आपने अपना क्या किया, हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं। आपको अपना क्रिएट करना होगा। ये जिम्मेवारी जो अभी पहले मैंने कहा कि बचना, जिम्मेवारी से बचना, यहाँ सभी लोग जिम्मेवारी से जब तक बचते रहेंगे ना तब तक नहीं बदलाव होगा। आपको आप सोचिए ना कि आप जो दूसरों पे प्रश्न पूछ रहे हैं वो खुद खड़े हो जाइए ना कि मैं ये करके दिखाऊंगा। अगर दसरथ मांझी जो थे वो भी सोचते हैं कि पड़ोसी ही आके या कोई सरकार आके या कोई हमारी कभी सरकार बनेगी वो आके पत्थर तोड़ के रास्ता बनाएगी, तो वो रास्ता कभी बनता बिहार में? अकेले उठ के खड़ा हो गया जवान, पत्थर लगा तोड़ने, तोड़ते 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 जब लास्ट में गया तो देखा कि उसके साथ तो पूरे गांव के लोग भी अब तोड़ना शुरू कर दिए, बन गई सड़क। तो वो व्यक्ति, वही व्यक्ति आगे बढ़ता है जो उठा लेता है और काम करना शुरू कर देता है, क्वेश्चनिंग नहीं करता है कि कब लोग कौन करेंगे, कोई कर रहा है तभी हम करेंगे। और ये भी सोचे कि हम नहीं कर रहे हैं दूसरा आके करे, ऐसा नहीं होता है दोस्त। आपको खुद से ही उठा के करना शुरू कर दीजिए, कोई करे या ना करे, आप ये मान के चलिए मुझे ही करना है। पड़ोसी के दम पे मत रहिए कि पड़ोसी ही करेगा या दूसरा करेगा, आप खुद से करिए। नहीं कर सकते हैं तो उसकी सहायता कीजिए जो कर रहा है। ये प्रवृत्ति होनी चाहिए, ये होगा ना तब तभी ये चीजें हो सकती हैं। चलें बामण जी, शुक्रिया।